Hello guys, कैसे हैं आप लोग? I hope बढ़िया होंगे। तो आज मैं आप सभी से matar paratha की रेसिपी शेयर करने वाली हूँ। तो चलिए फटाफट बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले मटर की फिलिंग तैयार कर लेंगे। सबसे पहले हमने गैस पे कढ़ाई चढ़ा दी है। कढ़ाई में हमने फोर स्पून ऑयल डाला है। जब ऑयल हमारा अच्छे से गर्म हो जाए, उसके बाद हाफ़ स्पून इसमें हम जीरा डाल देंगे। जब जीरा हमारा क्रैकल होने लगे, इसके बाद हम लहसुन डाल देंगे। यहाँ पे हमने 20 से 25 लहसुन की कलियाँ डाली हैं। जब लहसुन हमारा गोल्डन हो जाए, इसके बाद कढ़ाई में हम हरी मिर्च डालेंगे। चार से पाँच हरी मिर्च को रफली कट कर लिया है, उसको भी डाल दिया है।
थोड़ी देर तक हरी मिर्च को हमको भूनना है, इसके बाद अदरक डाल देना है। टू इंच अदरक को अच्छे से क्लीन कर लिया है और उसको ग्रेट करके कढ़ाई में डाल दिया है। और अब अदरक को भी अच्छे से भून लेंगे, इसके बाद इसमें हम मटर डाल देंगे।
मटर हमने तीन कप डाले हैं। जब तड़का हमारा अच्छे से पक जाए तभी हमको मटर डालना है। मुझे ढेर सारा Paratha बनाना है, इसीलिए मैंने स्टफिंग ज़्यादा रेडी किया है। अगर आप Paratha कम बनाना चाहते हैं तो क्वांटिटी हाफ़ करके लीजिएगा। अब मटर को तड़के में अच्छे से हमने मिक्स कर दिया है। अब वन स्पून नमक डाल देंगे, आप स्वाद अनुसार भी नमक ले सकते हैं। और अब नमक को भी हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और फ्लेम हम लो टू मीडियम रखेंगे। और अब मटर को हम ढक देंगे और पाँच से छः मिनट तक पकने देंगे। सर्दियों की सबसे फेवरेट रेसिपी है सबकी, तो प्लीज़ ट्राई ज़रूर कीजिएगा। अब मटर को पकते हुए फाइव मिनट हो गए हैं और अब लिड हटाएँगे और मटर को एक बार फिर से चला लेंगे। अगर हम लो फ्लेम कर देंगे तो मटर हमारा धीरे धीरे पकेगा और मटर का पानी थोड़ा थोड़ा रिलीज होता रहेगा और उसी पानी से मटर हमारा अच्छे से सॉफ्ट हो जाएगा, यानी कि मटर हमारा अच्छे से पक जाएगा। एक बार फिर से हम ढक देंगे और पाँच से छः मिनट तक फिर से लिड हटा के हमने चेक कर लिया, मटर हमारा ऑलमोस्ट पक चुका है। जैसे मेरे घर में बनता है मटर का Paratha, वही रेसिपी मैं आप सभी से शेयर कर रही हूँ। मटर की स्टफिंग सिर्फ तड़के से रेडी होती है, ना इसमें मिर्च पड़ता है ना कोई मसाला पड़ता है। अब मटर हमारा अच्छे से पक चुका है और मटर को एक बर्तन में हम निकाल लेंगे और मटर को ठंडा होने के लिए थोड़ी देर हम छोड़ देंगे। जब मटर हमारा अच्छे से ठंडा हो जाए तब मटर को हम पीस लेंगे। मटर को हमने मिक्सी ग्राइंडर के बड़े वाले जार में डाल के पीसा है। अगर आप चाहें तो मिक्सी ग्राइंडर की जगह पे सिलबट्टे पे भी पीस सकते हैं। मटर को हमने अच्छे से पीस लिया है, ये देखिए। मटर को पीसते समय हमको पानी का यूज नहीं करना है। अब चलिए फटाफट matar paratha हम रेडी कर लेते हैं। कोई भी stuff paratha बनाना हो तो आटे को हमको बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट गूंथना है। तो यहाँ पे आटा हमने सॉफ्ट गूंथ के रख लिया है। आटा हमने प्लेन ही गूंथा है। अगर आप चाहें तो जब आटा आप गूँथ रहे हो तो टू पिंच उसमें टू पिंच अजवाइन, टू पिंच नमक डाल के अच्छे से मिक्स करके आटा गूँथ सकते हैं। आटा की हमने छोटी-छोटी लोइयां कट कर ली हैं। तो सबसे पहले एक लोई को हम अच्छे से बेल लेंगे छोटी पूड़ी की तरह और इस पूड़ी को हथेलियों पे रख के पूड़ी पे मटर का ढेर सारा स्टफ डाल देंगे। स्टफ डालने के बाद मटर की जो फिलिंग है हम यहाँ पे टू चम्मच डाल रहे हैं। अब मटर की स्टफिंग को हम अच्छे से सेट कर लेंगे ताकि इधर उधर ना फैले। अब लोई को हम धीरे धीरे करके बंद कर देंगे।
पूड़ी के चारों तरफ हम पकड़ते जाएंगे धीरे धीरे और एक जगह आटा हमारा इकट्ठा हो जाएगा, यानी कि पोटली नुमा हमारा तैयार हो जाएगा। इसके बाद पोटली को धीरे धीरे हम प्रेस कर देंगे और ये अब हमारी स्टफ लोई रेडी हो चुकी है। और लोई पर अब हम सूखा आटा लगा लेंगे और अब स्टफ लोई को हम चकले पे रखेंगे और अब अपनी उंगलियों हथेलियों की सहायता से स्टफ लोई को धीरे धीरे हम फैलाते जाएंगे। इस तरीके से मटर की फिलिंग जो हमारी है इक्वल फैल जाएगी। और अब बेलन की सहायता से हल्के हाथों से हम Paratha अपना रेडी कर लेंगे। इस तरीके से मटर का Paratha हमारा बहुत ही अच्छा रेडी हो जाएगा। मटर का Paratha आप जैसा भी रेडी करना चाहते हैं आप अपने हिसाब से कर सकते हैं। अगर आप छोटे-छोटे Paratha रेडी करना चाहते हैं तो लोई आप छोटी-छोटी कट करिएगा। अगर स्टफ लोई को हम धीरे-धीरे उंगलियों की सहायता से बढ़ाएंगे और इसके बाद हम बेलेंगे तो मटर का स्टफ हमारा इक्वल डिवाइड होगा। ये देखिए पहला Paratha हमारा रेडी हो चुका है। अब इसी तरीके से हम और भी पराठे रेडी कर लेंगे। सबसे पहले एक लोई को हमको फ्लैट कर लेना है और उसकी छोटी सी पूड़ी बेल लेनी है और पूड़ी पे हम मटर का स्टफ डाल देंगे। स्टफिंग आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा डाल सकते हैं। और लोई को हम अच्छे से बंद कर लेंगे और लोई पे हम सूखा आटा लगाएंगे और इसके बाद उंगलियों से लोई को हम धीरे धीरे बढ़ाएंगे और इसके बाद फटाफट हम अपना Paratha रेडी कर लेंगे। अगर आप सभी ने kitchen lab with Anamika को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा ताकि भविष्य में कोई भी वीडियो डालूं तुरंत आपके पास नोटिफिकेशन पहुंच जाए। अब चलिए फटाफट हम Paratha अपना सेक लेते हैं। तो Paratha सेकने के लिए सबसे पहले गैस पे हमने तवा चढ़ा दिया है। जब तवा हमारा अच्छे से गर्म हो जाए उसके बाद हम Paratha डाल देंगे और Paratha डालने के बाद पराठे पे हम तेल लगाएंगे और अब Paratha को हम दूसरी साइड से भी पलट लेंगे और दूसरी साइड भी हम अच्छे से तेल लगा देंगे Paratha पर। Paratha बनाने के लिए यहाँ पे हमने रिफाइंड ऑयल का यूज किया है। अगर आप चाहें तो घी या मस्टर्ड ऑयल का भी यूज कर सकते हैं, इसमें भी Paratha बहुत ही ज़्यादा Tasty लगता है। और अब पराठे पे दोनों साइड ऑयल लग चुका है और अब पराठे को अच्छे से प्रेस कर करके हम अच्छे से पराठे को सेक लेंगे। अगर आप सभी को मेरी रेसिपी अच्छी लगती हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। और अब दोनों साइड से पराठे हमारे अच्छे से सिक चुके हैं और अब इसी तरीके से हम सारा Paratha अपना रेडी कर लेंगे। तो अब चलते हैं फटाफट प्लेटिंग करते हैं। मटर का Paratha हमने डिनर में रेडी किया है और अगर आप चाहें तो मटर का Paratha लंच, डिनर या ब्रेकफास्ट में रेडी कर सकते हैं। मटर का Paratha आप लंच बॉक्स में भी दे सकते हैं और अगर आप कहीं घूमने जा रहे हैं तब भी आप बना के ले जा सकते हैं। तो आज डिनर में सबसे पहले हमने मटर का Paratha रेडी किया है और चावल की अच्छी सी खीर हमने रेडी की है और ये रही हमारी ग्रीन चटनी जो कि हमने पहले से रेडी करके रखा है। अगर आपको ग्रीन चटनी की रेसिपी चाहिए तो मैं आई बटन में दे दूंगी, आप चेक कर सकते हैं।
अगर आप सभी को रेसिपी अच्छी लगी हो तो कमेंट जरूर कीजिएगा।
तो ये रहा आज का हमारा dinner. Thank you for watching, bye.